Hey everyone, my name is Mahesh Patil and welcome back to my channel Archviz Studio. तो गाइस, आप लोगों को पता ही होगा ये हमारा वीडियो का तीसरा पार्ट है और फर्स्ट पार्ट में हमने मॉडलिंग की थी और सेकंड में हमने यहाँ पे टेक्सचर्स और मटेरियल्स वगैरह जो अप्लाई कर लिए थे। तो अभी ये हमारा थर्ड पार्ट है, इसमें हम यहाँ पे मॉडल को कैसे इंपोर्ट करना है प्रॉपरली और कहाँ से डाउनलोड करते हैं वो सब चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो अगर आप यहाँ पे नए हो वीडियो में तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन जो है मिलता रहे। और आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो ये हमारा जो इंटीरियर का लिविंग रूम का सीन है, तो ये हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया था। अभी हम इसमें मॉडल्स को कैसे इंपोर्ट करना है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे इंपोर्ट में जाना है और यहाँ से अगर आप देखोगे यहाँ से मर्ज का ऑप्शन आता है और आप यहाँ पे फाइल की लोकेशन सर्च कर लीजिए और उसको यहाँ से ओपन कर लीजिए, तो वो भी यहाँ से इंपोर्ट हो जाता है। या फिर दूसरा तरीका ये है, आप सीधा यहाँ से कोई भी फाइल को ओपन कर लीजिए जिसमें आपने मॉडल को रखा है। जैसे कि मैंने इस वाले फाइल में मेरे मॉडल को यहाँ पे रखा हुआ है सोफा, जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो सिंपली मैं उसको क्या करूँगा, यहाँ से सेलेक्ट करूँगा और मैं टॉप व्यू पोर्ट में आ जाता हूँ। टॉप व्यू पोर्ट में हमेशा जाइए तो आपको ईजी पड़ता है देखने के लिए। तो यहाँ से मैं मॉडल को सेलेक्ट कर लेता हूँ और ये यहाँ पे कुछ कोरोना और वीरे यहाँ पे दो है मेरे पास। यहाँ पे वीरे, तो मैं वीरे वाला सेलेक्ट करूँगा और इसको इस तरीके से ड्रैग करना है और यहाँ से फाइल ओपन या फिर मर्ज का ऑप्शन आता है, एक्सेप्ट का ऑप्शन आता है, तो आपको यहाँ से फाइल मर्ज कर देना है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा और आपकी जो फाइल है यहाँ पे इंपोर्ट होना शुरू हो जाती है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो मेरा सोफा था यहाँ पे आ चुका है। तो मैं इसको यहाँ से थोड़ा सा बाहर निकाल लेता हूँ। ये शायद प्रॉपर स्केल में नहीं था क्योंकि हमने यहाँ पे जो आप यहाँ पे देख सकते हो रेक्टेंगल, तो हमने four three point six five मतलब बारह फीट का लगभग हमने यहाँ पे रूम का साइज़ रखा है। तो फिर भी ये उस हिसाब से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे जो है बड़ा है। तो हम इसको एक सेलेक्ट कर लेंगे और इसको ग्रुप कर लेते हैं। तो क्या होगा, हर बार ये अलग अलग पार्ट में आया था तो ये हर बार जो है सेलेक्ट करने में ईजी पड़ेगा। तो मैं इसको यहाँ से हमारा जो लिविंग रूम है उसके अंदर लेके जाता हूँ और मुझे इसको इस जगह पे इसको जो है प्लेस करना है। तो मुझे मेरे ख्याल से ये जो सोफ़ा है इतना बड़ा नहीं होना चाहिए, तो मैं इसको थोड़ा सा जो है स्केल डाउन कर लूँगा यहाँ से। अगर आपको प्रॉपर इसका आइडिया नहीं आ रहा है, कभी कभी स्केल में मॉडल नहीं आता है, तो आपको क्या करना है, ऐसा बॉक्स यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। और इसको आप यहाँ पे देख सकते हो कि सोफ़ा जो होता है उसके साइज़ कितने होती है, तो छः फुट का तो होता होगा, पाँच छः फुट का। तो मैं यहाँ पे इसको दो मीटर कर देता हूँ। तो ये हमारा जो सोफ़ा है उसकी साइज़ ये यहाँ पे होगी। तो मुझे ऐसे ही इसको स्केल करना है।
तो इस तरीके से हम जो है यहाँ पे सोफ़ा को यहाँ पे स्केल डाउन करेंगे। थोड़ा सा हम बड़ा कर लेते हैं क्योंकि ये थ्री डी मॉडल ऑब्जेक्ट होता है तो इसमें ज़्यादा स्केल का इतना ध्यान नहीं पड़ता है। तो थोड़ा हम इसको प्रोपोर्शनेटली जो है थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं। जो बॉक्स क्रिएट किया था उसको डिलीट कर देंगे और फ्रंट व्यू पोर्ट में अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये जो आपका सोफ़ा है कुछ इस तरीके से आ रहा है। और इस ये शायद ग्राउंड लेवल पे भी नहीं है, तो नहीं ऑलरेडी ये ग्राउंड लेवल पे ही है, नहीं ग्राउंड लेवल पे नहीं है, थोड़ा सा ऊपर आ रहा है। तो आप इसको यहाँ पे चेक कर लीजिए कितना आपको यहाँ पे चाहिए। एक्चुअली जो मॉडल होता है प्रॉपर स्केल में आना चाहिए, मगर कभी कभी ये मॉडल जो होता है स्केल में नहीं होता है, तो उस वजह से ये सारी जो प्रॉब्लम होती है यहाँ पे हमें इस तरीके से फेस करनी पड़ती है। ठीक है, तो एफ थ्री में यहाँ से ऑन करता हूँ, थ्री डी स्नैप को ऑन करेंगे और ट्राई करेंगे कि इसका जो नीचे वाला है वहाँ तक इसको लेके जाएंगे और इसको क्लोज कर देंगे। उसके बाद आप इसको राइट क्लिक करोगे तो ये जीरो लेवल पे यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि हमने इसका गिज्मो गिज्मो जो है यहाँ पे सेट किया था। तो कुछ टाइम के लिए हम जो फ्रंट वाली वॉल है इसको जो है यहाँ से हाइड कर लेते हैं, जिससे हमें जो होगा अंदर का जो भी हम काम करेंगे वो देखने के लिए ईजी पड़ेगा। तो ये हमने यहाँ पे जो सोफ़ा है इसको अपलोड यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया है, इसको भी हम यहाँ पे हाइड कर लेते हैं। तो अभी इसके जो टेक्सचर्स है यहाँ पे आए हैं कि नहीं वो चेक करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ से ये ऑटो सेव हो रहा है क्योंकि अभी आप देख रहे हो जैसे ही मैंने सोफ़ा इंपोर्ट किया तो इसका थोड़ा सा फाइल जो है यहाँ पे हेवी था, तो इसने यहाँ पे थोड़ा टाइम लेना शुरू हो चुका है। तो इसको थोड़ा सा जो है प्रॉपर हम एक जगह पे यहाँ पे लगा देते हैं। और यहाँ से कुछ जो चीज़ें हमें यहाँ पे नहीं चाहिए तो हम इसको बाद में निकाल देंगे। इतने सारे जो यहाँ पे ये डा, डाले हुए हैं उसकी हमें यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। तो मैंने क्या बोला था, अभी टेक्सचर्स को चेक करना है तो आपको क्या करना है, यहाँ से रेफरेंस में जाना है फाइल में से और यहाँ से असिस्ट ट्रैकिंग पे ओपन कर लेना है। तो आपको यहाँ पे दिखेगा, अभी यहाँ पे कुछ दिखा नहीं रहा है तो आपको क्या करना है, सर्च कर लेना है। चाहो यहाँ पे कुछ टेक्सचर्स जो है यहाँ पे आ गए मगर बाकी के जो टेक्सचर्स है यहाँ पे मिसिंग है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, उसको सेलेक्ट करना है और इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और सेट पाथ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपकी जो फाइल की लोकेशन है उस लोकेशन में आपको जाना है। ठीक है, अभी इसका जो फाइल का लोकेशन था तो ये मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो ये जो है उस लोकेशन में जाके इसका जो पाथ है यहाँ पे मिल गया है, तो उसको ओके कर देना है। तो आप यहाँ पे देखोगे सब यहाँ पे ओके ओके आ रहा है, इसका मतलब है जो भी टेक्सचर्स थे हमारे यहाँ पे यहाँ पे जो आपको यहाँ पे देख सकते हो व्यू पोर्ट में शो हो रहे हैं। पहले यहाँ पे कलर आ रहा था, अभी ये जो है यहाँ पे प्रॉपर व्यू पोर्ट में शो हो रहे हैं जो भी टेक्सचर्स हमारे यहाँ पे थे। उसके बाद दूसरा जो तरीका होता है, अगर आपके बहुत सारे टेक्सचर्स है तो आप ये वाला जो प्लगइन है रीलिंग बिट मैप इसको डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद जितने भी यहाँ पे मिसिंग टेक्सचर है यहाँ पे दिखाएगा। अभी पता नहीं है क्या क्या दिखा रहा है, लेमिनेट का दिखा रहा है जो हमने पहले यूज़ किया था और जिसको बाद में डिलीट कर दिया, हमने यूज़ नहीं किया है।
व्यू पोर्ट में अभी यूज़ नहीं है, खाली वो मटेरियल स्लॉट में होगा कहीं पे, ठीक है। तो जो यहाँ पे दिखाएगा मिसिंग टेक्सचर, उसको आपको यहाँ से ब्राउज़र करना है और जो भी पाथ है, अगर आप सपोज मैंने यहाँ पे सी ड्राइव में डाला है, कहीं पे डाला है, तो उस वाले पाथ को आप सिलेक्ट कर लीजिए। और ज़्यादा बहुत सारा आपका एक ही इसमें होगा material library जो भी होगा, तो उसको एक ही फोल्डर को आप सिलेक्ट कर लोगे, रीलिंक करोगे तो वो पूरा जो टेक्सचर है उसको फाइंड करके यहाँ पे शो कर देगा, ठीक है। तो ये एक तरीका था ईजी वाला, अगर आप ये रीलिंक बिट में डाउनलोड करते हो, या फिर आप यहाँ से रेफरेंस में जाके असिस्ट ट्रैकिंग के जाके जो भी पाथ है उसको दे सकते हो एक एक करके, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे इंपोर्ट कर दिया। अभी ये जो नेक्स्ट जो भी रहेगा हम इसको यहाँ से इंपोर्ट नहीं करेंगे, हम यहाँ से जो चाउस कॉस्मोस की लाइब्रेरी है यहाँ से मैंने जो मॉडल्स डाउनलोड करके रखे उसको मैं यहाँ पे इंपोर्ट करूँगा। वो मॉडल इंपोर्ट करने का एक फ़ायदा और है, क्योंकि वो कम साइज़ के होते हैं और एक्सरेफ मॉडल होते हैं, तो उससे क्या होता है वो फाइल का जो साइज़ है वो भी थोड़ा सा कम यहाँ पे होता है और लोड ज़्यादा नहीं पड़ता अपने फाइल पे। तो अभी ये जो चीज़ें यहाँ पे आप देख रहे हो ये बहुत ज़्यादा हो रही है, इतनी ज़्यादा यहाँ पे होती नहीं है, तो उसको थोड़ा सा कम कर देते हैं, ये ठीक है और एक नॉर्मल लग रहा है यहाँ पे, और इसको जो ग्रुप का है क्लोज कर देते हैं, ठीक है। तो अभी यहाँ से हम देखेंगे ब्राउज़र में से क्या क्या चीज़ें हम यहाँ पे ले सकते हैं। थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ, एडवर्टाइज है शायद, तो जो डाउनलोड मॉडल होंगे वो यहाँ पे दिखेंगे। तो ये सारे मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर करके, पेंटिंग भी हम यहाँ पे लेने वाले हैं, तो ऑलरेडी मैंने इसको डाउनलोड करके रखा है। तो यहाँ से कुछ हम देखेंगे, ये वाला जो प्लांट है हम इसको यहाँ पे ले सकते हैं। तो इसको सिंपली क्या करना है, इंपोर्ट कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख रहे हो इंपोर्ट प्लांट, तो ये हमारे यहाँ पे लोकेशन में जो है यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है। अभी ये एक्सरेफ मॉडल इसलिए ये ऐसा दिख रहा है और इसके अंदर जो टेक्सचर वगैरह होते हैं वो भी प्रॉपर इसके साथ आते हैं, तो उसका कोई यहाँ पे इशू नहीं होगा। जो भी आपके टेक्सचर है आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। तो ये भी काफ़ी बड़ी साइज़ का यहाँ पे, तो इसको भी हम यहाँ पे थोड़ा सा जो स्केल डाउन करेंगे। फ्रंट में आप यहाँ पे देखोगे तो उस हिसाब से आपको इसको रखना है, कितना आपकी यहाँ पे रूम के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर जो उसका साइज है उसको देख लीजिए। ऑलराइट, तो ये सब हमने यहाँ पे लगा दिया है। दूसरी जो चीज़ है यहाँ पे मैंने एक और मॉडल यहाँ पे ओपन करके रखा था, इसको भी हम सेम वैसे ही इंपोर्ट करेंगे जैसे पहले किया था, मैक्स फाइल। और इसको भी हम यहाँ पे अप्लाई और ड्रैग करके मर्ज कर देंगे, मर्ज फाइल। तो ये जो मॉडल है हमारा यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो ये मॉडल हमारा यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है। और पता नहीं ये कितने पार्ट में अलग अलग है, नहीं एक ही पार्ट में, तो कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है। तो हम इसको इजीली यहाँ पे सेलेक्ट करके मूव कर सकते हैं। तो इसके जो लीव्स से आप यहाँ पे देख लीजिए कैसे है, तो उस हिसाब से आप इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए। इतनी जगह नहीं होगी तो आपको क्या इसको थोड़ा सा स्केल डाउन कर सकते हैं।
इसका गिज्मो जो है ये सेंटर में और ग्राउंड लेवल पे लेके आइए, तभी क्या होगा, आप जब भी इसको स्केल करोगे तो ये नॉर्मल मतलब ग्राउंड लेवल से स्केल होगा, कहीं पे भी नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें यहाँ से आपको इसे करना है। और दूसरा जो है यहाँ पे आप चाउस कॉस्मोस अगर आपके पास है तो आप यहाँ से इजीली एक एक मॉडल जो है इंपोर्ट कर सकते हो। तो ये सिंपल सा तरीका है। ये स्कर्टन वगैरह हम यहाँ पे इंपोर्ट करके रखते हैं एक एक, पहले जो भी चीज़ें हमें यहाँ पे इंपॉर्टेंट है तो उसको हम यह यहाँ पे एक एक करके यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा लोड होने में टाइम लेगा। नीचे शायद हमें कुछ नहीं मिलेगा, आगे ही होगा, ऊपर ही होगा जो भी डाउनलोड किया है। ये टेबल भी हमें यहाँ पे चाहिए। और ये जो पेंटिंग्स आप यहाँ पे देख रहे हो इसमें से कोई भी एक अच्छी सी पेंटिंग हम यहाँ पे उठाएंगे। एक पेंटिंग शायद नीचे भी थी, ओके नहीं है, तो यहाँ से ही कोई पेंटिंग लेंगे हम जो वॉल हमारी यहाँ पे लगा देंगे। तो ये कुछ छोटी पेंटिंग्स हैं, हम यहाँ पे एक या दो ही पेंटिंग लगाएंगे बड़ी वाली, तो ये ठीक है, ये एक लगा लेंगे। और ये दूसरी वाली पेंटिंग है, तो यही मैं ढूंढ रहा था। तो दो तीन जो चीज़ें मैंने यहाँ पे हम इंपोर्ट कर ली है। लाइट वगैरह भी हम यहाँ पे लगा सकते हैं, तो लाइट का पार्ट जो है मैं बाद में देखूंगा, पहले हम जो इंपोर्ट किया है उसको हम यहाँ पे लगा लेते हैं। तो ये सही, ये सब चीज़ें रिपीट होने वाली, तो ये प्रोसेस आप इसको सेम चीज़ें यहाँ पे आएंगी, तो इसमें ज़्यादा कोई आ, बड़ी बात नहीं है, इतना इतना, इतना कोई इसमें डिफ़िकल्ट पार्ट नहीं है। तो सेम चीज़ें इसको यहाँ से कॉपी करना है, इंपोर्ट करना है, तो ये इसके साथ में आया है। ऑलराइट, तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से रोटेट कर देंगे। इसको मैं बाद में एडजस्ट करूँगा, अभी जो है जो मेन मेन पार्ट है वो मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। इस कर्टन हमारा यहाँ पे लग चुका है, और जो पेंटिंग हमने यहाँ पे ली है उनको भी हम क्या करेंगे, यहाँ पे वॉल पे जाके लगा देंगे, ठीक है। तो ये पेंटिंग हमारी यहाँ पे लग चुकी है, और दूसरी वाली पेंटिंग हम यहाँ पे लेके आएंगे। इसको आइसोलेट कर लेते तो इजी पड़ता है।
इसको थोड़ा सा स्केल डाउन करेंगे, काफ़ी ज़्यादा बड़ी लग रही है, और इसको भी थोड़ा स्केल डाउन करेंगे क्योंकि हमारा रूम इतना बड़ा नहीं है। तो ये लिविंग रूम का यहाँ पे था और, और इसको हमने इस तरीके से जो है इसके सेंटर में यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। ऑलराइट, तो इसको सबको ऑन कर देते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको पता चल गया होगा मॉडल्स वगैरह डाउनलोड करने का मैंने बताया नहीं। आ, तो ये आ, इस तरीके से आपको इंपोर्ट करना है। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे पूछते हैं मॉडल्स जो थ्री डी मॉडल्स मैं कहाँ से डाउनलोड करता हूँ। एक तो मेरे पास यहाँ पे मैं अभी फ़िलहाल चाउस कॉस्मा से यहाँ से मैं डाउनलोड किए हुए ऑब्जेक्ट है उसको मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ। दूसरा जो है, आप अगर यहाँ पे नेट पे जाओगे थ्री डी स्काई करके आप टाइप करोगे तो उसके अंदर आपको दिन में शायद तीन मॉडल जो है आपको यहाँ पे डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप यहाँ से जो अगर आपको आपकी रिक्वायरमेंट है तो आप एक एक मॉडल से यहाँ पे देख सकते हैं और उसको यहाँ पे सेवन डॉलर्स दिखा रहा है। यहाँ पे फ्री वाले जो मॉडल्स होते हैं उसको आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा। ऑलराइट, तो यहाँ पे आप सर्च कर दीजिए फ्री वाला जो भी मॉडल्स होते हैं, इसको सोफा चाहिए जो भी चाहिए, और उसको लॉगिन करना पड़ेगा आपको और वो डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे डिज़ाइन कनेक्ट करके ये भी काफ़ी अच्छी यहाँ पे वेबसाइट है। इसके यहाँ पे अगर आप डिज़ाइन कनेक्टेड यहाँ पे देखोगे, ये इसका वेबसाइट है, और इसके यहाँ पे फ्री वाइब में जाओगे तो यहाँ पे भी आपको बहुत सारे जो फ्री मॉडल्स होते हैं वो इसके मिल जाते हैं। ठीक है, तो ये सब मॉडल यहाँ पे फ्री में है, काफ़ी अच्छे यहाँ पे मॉडल्स होते हैं, हाई क्वालिटी होते हैं, तो आप यहाँ से भी इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो मैंने काफ़ी वीडियोस में यहाँ से डाउनलोड करके ही मॉडल्स को यहाँ पे लिया है। ठीक है, बहुत सारे लोग पूछते हैं तो आप यहाँ पे फ्री थ्री डी मॉडल्स करोगे तो बहुत सारी जो वेबसाइट होती है यहाँ पे मिल जाती है। लॉगिन करना होता है तो डाउनलोड भी करने को एक दो मॉडल्स जो फ्री में होते हो एक दिन के वो मिल जाते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आज के वीडियो में इतना ही था। इसमें कुछ चीज़ें और मैं यहाँ पे ऐड कर दूंगा क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा लंबे करने के कोई यहाँ पे मतलब नहीं है, सब चीज़ें जो है यहाँ पे रिपीटेड होने वाली है। ठीक है, I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और शेयर कीजिए, और अगर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन ऑन करिए, क्योंकि आगे वाली जो वीडियोस होने वाले हैं वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। इसमें हम अभी lighting और रेंडर सेटिंग और फोटोशॉप के लिए क्या क्या यहाँ पे चीज़ें यहाँ पे हमें रिक्वायरमेंट होती है और कैसे पोस्ट प्रोडक्शन करें, वो सब आगे जो मेन पार्ट है वो उसका आगे आने वाला है आगे की नेक्स्ट वीडियोज़ में। तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर लीजिए। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।